नमस्कार ललितपुर लाइफ टीवी में आपका स्वागत है जैसा की आपको बता देखी आध देर शाम ललितपुर जिले के कस्पा बानपुर बार रोड के इंटर कॉलेज के पास एक ट्रेक्टर को ओवर टेक करते समय बाइक फिसल गई और जिससे एक बड़ा हाथसा हो गय बाइक सवार एक योवक्त की तो मौके पर ही दर्गनाक मौत हो गई दूसरा गंभीर रूप से घायल हो गया जया से 108 एंबुलेंस ललितपुर जिला चिकित साल्य रहफ कर दिया गया है घटना उस समय घटी ग्राम डगराना निवासी के लाश पुत्र बालचंद्र लोधी अपने एक साथी माधव पुत्र बाबु लोधी के साथ आवश्यक कारिय से बानपुर आया था वह काम निप्टा स्थानिय निवासियों ने घटना की जानकारी तुरंत पुलिस वा एंबुलेंस को दी एंबुलेंस से उन्हें बानपुर प्राशुन्य स्वास्त के इंद्र लाया जहां से उन्हें जिला चिकित साल्य रहफ कर दिया मृतक शादी शुदा था और उसका 12 साल का एक पुत्र है घटना की जानकारी मिलते ही परिजनों का रो रोकर बुरा हाल है ललितपुर लाइफ की के लिए बानपुर से आमिर मंसुरी की रिपोर्ट